सुखे पत्तो सी सिसकती जिन्दगी बैसाकी के सहारे लर्जती जिन्दगी हर कदम पर लडखडाती बहिकती जिन्दगी रोशनी की चका चौन के पीछे चिपे अंधीरी सी जिन्दगी वक्त बतला, हलात बतले और बदल गया जिन्दगी का नजर्या लडखडाते कदमों को सहारा मिल गया अब तो अंधीरी रात के बाद उठते सूरसी जिन्दगी हजारों उम्मीदों की लोचलाती जिन्दगी अब न रही वैसाखी, न रही किसी सहारे की जरूरत किसे की मस्बूत कोशिशों ने बदल दी हजारों की जिन्दगी कुछ ऐसा ही चमतकार किया डॉक्टर शेकुंदला मिश्रा यूनिवर्सिटी ने जिसने सैकुर दिव्यांग चात्रों की अंधिरी जिन्दगी को उम्मीद के हजारों चराख से रोशन कर दिया है तूटे भिक्रे हुए लोगों में होसला चगाया और उन्हें इस बात का अहसास दिलाया कि वो भी किसी से कम नहीं है यूनिवर्सिटी के बीसी डॉक्टर निशित राजी ने दिव्यांग को अपनी जिन्दगी का अहन हिस्सा समझा उनका मानना है कि देश को अगर काम्याब बनाना है तो इने भी मुख्यधारा से जूड़ना होगा उनकी इसी सोच का नतीजा है कि आज इस यूनिवर्सिटी में एक ही जट के नीचे सामान में और दिव्यांग जट एक साथ तालीम हासिल कर रहे हैं इस यूनिवर्सिटी में हजार जट आज अपनी किसमत अपने कातों से लिख रहे हैं इस यूनिवर्सिटी में दिव्यांग जट रहे हैं जिस से उनके बीच में आपसी सोचार बना रहता है ये महज एक यूनिवर्सिटी नहीं बल्कि ये उन दिव्यांग जट रहे हैं झाल झाल